नमस्कार, मैं Dr Ashish Arya MBBS। आज हम बात करेंगे कि diabetes को नियंत्रित करने के लिए हमें आहार कैसा लेना चाहिए, मतलब खाना कैसा खाना चाहिए। Diabetes को नियंत्रित करने के लिए हमें संतुलित आहार समझना बहुत बहुत ज़रूरी होता है। 70 से 80% diabetes का नियंत्रित होना संतुलित आहार पर निर्भर करता है। हमें diabetes में खाने के तरीके में बदलाव लाना होता है, खाने की मात्रा में बदलाव लाना होता है और साथ-साथ कुछ खानों से परहेज करना होता है। हमें diabetes में गुड़, शक्कर, शहद और मिश्री ये चारों चीज़ें बंद करनी होती हैं, क्योंकि diabetes में ये चारों चीज़ें बराबर नुकसान करती हैं। अधिकतर लोग एक दिन में दो बार खाना खाते हैं, लेकिन अगर हमें diabetes हो गया है तो हमें इस आदत में बदलाव लाना होता है। हम दो बार में जितना खाना खा रहे हैं उतने ही खाने को हमें चार बार में खाना होता है। यानी अगर हम आठ रोटी खाते हैं एक दिन में चार चार करके दो बार में, तो हमें diabetes में चार बार रोटी खानी है, दो दो रोटी करके आठ रोटी खानी। रोटी के साथ दाल, सब्जी, रायता, सलाद भी जरूरी होता है और साथ साथ जो रोटी की मात्रा होती है अलग अलग रहती है। किसी को चार पाँच रोटी चाहिए एक दिन में और किसी को नौ से दस रोटी चाहिए रहती है। Diabetes में हमें कैलोरी की मात्रा सीमित रखनी होती है। एक दिन में हमें करीबन पंद्रह सौ से लेके अठारह सौ कैलोरी की आवश्यकता होती है और साथ साथ कार्बोहाइड्रेट यानी शुगर की मात्रा भी सीमित रखनी होती है, फैट की मात्रा भी सीमित रखनी होती है। फैट का मतलब तेल और घी की मात्रा भी सीमित रखनी होती है, लेकिन प्रोटीन की मात्रा हमें कम नहीं होने देना है। प्रोटीन की मात्रा हमें थोड़ी सी बढ़ाना है और साथ साथ प्रोटीन से जो कैलोरी का प्रतिशत है खाने में वो भी बढ़ाना होता है और विटामिन और मिनरल की मात्रा कम नहीं होने देना है और साथ साथ खाने का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 40 से 50 के बीच में रहना चाहिए। ये सब चीज़ें सुनने में थोड़ी सी कठिन लग सकती हैं, लेकिन जब हम थाली वाले सिस्टम पे आएंगे तब ये बहुत आसान हो जाएंगी। चाहे हमें diabetes हो या ना हो, हमारे खाने में यानी हमारी थाली में पांच चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी होता है। पहले नंबर पे रोटी या चावल, दूसरे नंबर पे दाल, तीसरे नंबर पे दही, चौथे नंबर पे सलाद और पांचवें नंबर पे सब्जी। और जो लोग नॉन वेज खाते हैं उन्हें दाल और सब्जी की जगह नॉन वेज लेना होता है। जब हम खाने में दाल, दही और सलाद को छोड़ देते हैं, केवल रोटी और सब्जी खाते हैं, तो कई बीमारियां शुरू हो जाती हैं। उन्हीं में से एक बीमारी होती है diabetes. Diabetes में हमें हर दो रोटी पे एक कटोरी दाल, एक कटोरी दही और एक कटोरी सलाद की ज़रूरत होती है। यानी अगर हमें चार रोटी खानी है तो दो कटोरी दाल, दो कटोरी दही और दो कटोरी सलाद की ज़रूरत पड़ेगी। जिनको diabetes नहीं है वो हर तीन रोटी पे एक कटोरी दाल ले सकते हैं। अगर हम दो रोटी लेते हैं तो हमें 200 कैलोरी मिलती है, एक कटोरी दाल में 100 कैलोरी रहती है, एक कटोरी दही में 100 कैलोरी होती है और सब्जी और सलाद में 100 कैलोरी होती है। इस तरह से हमें करीबन 400 से लेके 500 कैलोरी मिल जाती है।
ये पर्याप्त रहती है एक बार के खाने के लिए। इस थाली में करीबन 70 ग्राम कार्बोहाइड्रेट है, यानी 70 ग्राम शुगर है। इसमें करीबन 280 कैलोरी हमें कार्बोहाइड्रेट से मिल रही है, यानी कार्बोहाइड्रेट से हमें करीबन 55 परसेंट कैलोरी मिल रही है, जो कि Diabetes में पर्याप्त होती है। इस थाली में करीबन 20 ग्राम प्रोटीन होता है और हमें एक दिन में करीबन 40 से 60 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है और इस तरह से हम जब प्रोटीन का लक्ष्य आसानी से हासिल कर सकते हैं। इस थाली में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 18 परसेंट के आसपास रहता है और हमें एक दिन में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 10 से 15 परसेंट रखना होता है। लेकिन जिनको Diabetes होती है उन्हें प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत दो से तीन परसेंट ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि Diabetes में कई लोगों के खाने में कई सालों से प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत पाँच से सात परसेंट रहता है। इस थाली के खाने का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 40 के नीचे है, इसमें कैलोरी भी कम है, फैट भी कम है और साथ साथ विटामिन मिनरल्स भी बहुत अच्छी मात्रा में है और फाइबर भी बहुत अच्छी मात्रा में है। इस थाली में हम दाल और दही की जगह कढ़ी ले सकते हैं। अगर हमने मटर पनीर लिया है तो सब्जी, दाल और दही तीनों चीज़ की ज़रूरत नहीं रहेगी और अगर हम नॉन वेज खाते हैं तो दाल और सब्जी की ज़रूरत नहीं रहेगी। यही थाली अगर हमें दक्षिण भारत में लेनी है तो उसमें हमें दो उत्तपम के साथ एक बड़ी कटोरी में सांभर लेना होगा। इसी थाली में अगर हम राजस्थानी दाल बाटी खाना चाहते हैं तो हमें एक बाटी के साथ एक बड़ी कटोरी में दाल लेनी होगी और साथ साथ सलाद की मात्रा ज़्यादा होना चाहिए और बाटी में घी की मात्रा कम होनी चाहिए और साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि एक बाटी से ज़्यादा नहीं हो। अगर हम Diabetes को नियंत्रित करना चाहते हैं तो योगा करने से ज़्यादा ज़रूरी होता है Diabetes में संतुलित आहार को समझना। दवाई गोलियों से भी ज़्यादा ज़रूरी होता है Diabetes में संतुलित आहार को समझना।